इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुष्प्रभाव के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। गैबेपिन एंटी सौ टैबलेट को भोजन के साथ या बिना भोजन के मुँह से और हो सके तो रात में लिया जाता है। रक्त में दवा के समान स्तर को बनाए रखने के लिए हर दिन इसे एक निश्चित समय पर लेने की सलाह दी जाती है। अगर आप कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो जैसे ही आपको याद आए, उसे ले लें। चाहे आप बेहतर महसूस करें तो भी इलाज का पूरा कोर्स खत्म करें। यह आवश्यक है कि डॉक्टर से बात किए बिना इस दवा को अचानक लेना बंद न करें क्योंकि इससे आपके लक्षणों की स्थिति और भी खराब हो सकती है। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में कब्ज, पेशाब करने में कठिनाई, वज़न बढ़ना, थकान और मुँह में सूखापन शामिल हैं। इससे चक्कर आने और नींद आने जैसी समस्याएँ आ सकती हैं, इसलिए जब तक आपको यह पता न चल जाए कि दवा आपको किस प्रकार से प्रभावित करती है, तब तक ड्राइविंग या मानसिक एकाग्रता की आवश्यकता वाली कोई भी गतिविधि न करें। इस दवा से वज़न बढ़ सकता है और इसे नियंत्रित करने के लिए आपको नियमित रूप से व्यायाम करना चाहिए और एक संतुलित डाइट लेनी चाहिए। अगर आपके मूड या व्यवहार में कोई असामान्य बदलाव होता है तो आपने डॉक्टर को सूचित करना आवश्यक है, क्योंकि इसके कारण आत्महत्या के विचार आ सकते हैं। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको किडनी या लिवर से संबंधित कोई बीमारी है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएँ। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। अगर आप गर्भवती है, प्रेगनेंसी प्लान कर रही है या स्तनपान करा रही हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएँ। गैबेपिन एंटी टैबलेट के मुख्य इस्तेमाल। न्यूरोपैथिक दर्द का इलाज। गैबेपिन एंटी सौ टैबलेट एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल डायबिटीज़, शिंगल्स या स्पाइनल कॉर्ड की चोट के कारण नसों में होने वाले नुकसान के कारण लंबे समय तक रहने वाले पुराने दर्द का इलाज करने के लिए किया जाता है। यह दर्द और उससे जुड़े लक्षणों जैसे कि मूड में बदलावों, नींद की समस्याओं और थकान को कम करता है। यह माना जाता है कि यह डैमेज नसों और मस्तिष्क के माध्यम से यात्रा करने वाले दर्द के सिग्नल को इंटरफेयर करके काम करता है। गैबेपिन एंटी टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट। इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफ़ेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफ़ेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफ़ेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। गैबेपिन एंटी के सामान्य साइड इफ़ेक्ट। कब्ज, पेशाब करने में कठिनाई, वज़न बढ़ना, नींद आना, चक्कर आना, थकान, धुंधली नज़र, मुँह में सूखापन, ऑर्थोस्टेटिक हाइपोटेंशन, अचानक खड़े होने पर ब्लड प्रेशर का कम होना, हृदय गति बढ़ना, अनियंत्रित शारीरिक गतिविधि। गैबेपिन एंटी टैबलेट का इस्तेमाल कैसे करें? इस दवा की खुराक और अनुपान की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। इसे साबुत निगल लें, इसे चबाएँ, कुचलें या तोड़ें नहीं। गैबेपिन एंटी सौ टैबलेट को खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक तय समय पर लिया जाए। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।